श्रमण संस्कृति और समण संखति, बड़ा भारी अंतर है दोनों में। अभी बुद्ध पूर्णिमा आ रही है और बहुत सारे जो भिक्खु हैं, बहुत सारे जो बुद्ध के, बौद्ध के, bodhi के, सिद्धार्थ गौतम के, tripitika के, पाली के, या जो थोड़ा बहुत जानते हैं धम्म के बारे में या अपने आप को बौद्ध कहते हैं, या जो बड़े-बड़े विद्वान भी हैं, वो सभी श्रमण संस्कृति का व्याख्यान करेंगे और श्रमण संस्कृति के बारे में बताएंगे और बुद्ध को बार-बार महाश्रमण कहेंगे और अर्थ का अनर्थ करेंगे, भ्रमित करेंगे। बाबा साहब Ambedkar ने जो सोलहवां वॉल्यूम दिया है उसमें पाली का वॉल्यूम है, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है हम समण हैं। श्रमण शब्द नहीं है उसके अंदर। पाली का श्रम शब्द नहीं होता, श्रेय शब्द नहीं होता, श्री नहीं होता, श्रमिक नहीं होता, परिश्रम नहीं होता, श्रमजीवी नहीं होता। ये श्रम से बने हुए या श्रेय से बने हुए, आधे शय और आधे रह से बने हुए कोई भी शब्द पाली के नहीं है। और ये समण संखति, समण कल्चर या बौद्ध कल्चर या बुद्ध कल्चर या buddhist कल्चर या सिद्धार्थ गौतम की कल्चर या भारत की पुरानी कल्चर का शब्द यानी शब्द ही नहीं है। फिर भी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि दो तरह की संस्कृति है, एक श्रमण संस्कृति है और एक ब्राह्मण संस्कृति है। ये जो श्रमण शब्द है ये बाद में बदला गया है, समण का श्रमण किया गया है और समण का श्रमण करते ही इसके अर्थ का अनर्थ हो गया, अर्थ खराब हो गया, उल्टा हो गया। क्योंकि श्रम जैसे ही कहते हैं हम, और ये झूठा शब्द है श्रम, कहीं है नहीं पाली में, बनाया हुआ बाद का शब्द है। तो इसका मतलब बताया जाता है कि श्रम करने वाले, मेहनत करने वाले, मजदूर, लेबर, गरीब, लाचार, ऐसे लोग, उनको श्रमिक बोलते हैं, उनको श्रम बोलते हैं। श्रम का मतलब काम करना नहीं है, क्योंकि पाली में कमकार बोला करते थे काम करने वाले को, और काम को कम बोलते थे। कम, क्रिया, काम, क्रय, ये सारे शब्द जो कैसे बने हुए हैं ये सब डूइंग से, डू से, करने से संबंधित है। जो श्रेय शब्द है उसका कर्म से, कम से कोई लेना देना दूर दूर तक भी नहीं है। पर जो भिक्खु हैं, जो पाली के जानकार हैं या जो लोग थोड़े बहुत बुद्ध के बारे में जानते हैं, वो श्रम का और श्रेय का ही इस्तेमाल करते हैं और अपने अपने संगठनों के नाम भी श्रम सम्मेलन, श्रमण संखति, श्रमण संस्कृति, ये इस तरह से ही बोला करते हैं। दरअसल हमको पाली में जाना चाहिए अगर हम धम्म की बात करते हैं या बुद्ध की बात करते हैं, और हमको ये समझना चाहिए कि हम समण लोग हैं, हमारी जो संखति है, क्योंकि संस्कृति शब्द हमारे यहाँ नहीं है, संखति शब्द है, और ये जो संखति शब्द है ये पाली का है।
ये संस्कारित नहीं है। संस्कृत शब्द करके इसको संस्कृति बोला गया है और समण को संस्कृत करके श्रमण बोला गया है, इसका अर्थ बदला गया है। अगर हम समण संखति की बात करते हैं तो समण संखति या समण कल्चर में खाली धम्म नहीं आता, पूरा रहन सहन, बोल चाल, भाषा, राज्य, क्षेत्र, राजा, महाराजा, प्रजा, धन धान्य, खेत खलिहान, जो व्यापार है, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी समण कल्चर का, समण संखति का हिस्सा है। पर यहाँ जो विद्वान बताते हैं, जब बात करते हैं कि ये जो हमारा झगड़ा है ये श्रमण संस्कृति का और ब्राह्मण संस्कृति का है, तो वो सिर्फ इसको एक तरह से धर्म में लेके जाते हैं। वो कहते हैं बौद्ध धर्म का और अबौद्ध का, जो अबौद्ध धर्म है उनका झगड़ा है, खाली बौद्ध मत का या अबौद्ध मत का झगड़ा नहीं है। जो बुद्ध के समय जो कल्चर थी, बुद्ध के समय जो संखति थी, बुद्ध के समय जो रहन सहन, खान पीन, बोल चाल, भाषा और बाद में जो लिपि बनी है और जो सारे के सारे मान्यताएं और जो चीज़ जितनी भी राज्य हैं या व्यापार है या धन है या धान्य है या किसान है या खेत हैं या जो फैक्ट्री में या काम करने वाले, रेशम पैदा करने वाले, कपड़ा पैदा करने वाले या रथ बनाने वाले रथकार, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी समण संखति का हिस्सा है। चाहे सम्राट ashok हैं, चाहे बुद्ध हैं, चाहे जीवक हैं, चाहे सुदत्त हैं, चाहे बाद के राजा हैं, चाहे वो पहले लोग हैं। इसलिए जब हम समण संखति की बात करें तो श्रमण शब्द का इस्तेमाल ना करें। अगर आप श्रमण शब्द का इस्तेमाल करते हो तो आपको ये कहना पड़ेगा कि आपके पुराने जितने भी लोग थे या जो आप जिस संखति का या संस्कृति का नाम ले रहे हो उसमें सारे के सारे श्रमिक हैं, श्रम श्रम करने वाले लोग हैं, मजदूर हैं, लेबर हैं। और मजदूर का, लेबर का, श्रम करने वाले श्रमिक जो लोग हैं उनका राइट नहीं बनता कि वो व्यापार करें, उनका राइट नहीं बनता कि वो राजा बने, उनका राइट नहीं बनता कि वो साइंटिस्ट बने, उनका रा-, राइट नहीं बनता कि वो बहुत बड़े विश्वगुरु बुद्ध बने, जबकि ये सारे के सारे श्रमण लोग हैं और ये बने हैं। इसलिए इस बुद्ध पूर्णिमा पे अपनी भाषा को ठीक करें, और अगर भाषा ठीक नहीं होती है तो कम से कम श्रमण और, और जो श्रम है इस शब्द से परहेज करें और पाली को पढ़ें। क्योंकि आप लोग जो बुद्ध की बात करते हो या बौद्ध की बात करते हो या buddhist की बात करते हो या buddhist कल्चर की बात करते हो और नाम लेते हो दूसरी कल्चर का, तो बात फिट नहीं बैठती और इससे फ़ायदा होने की बजाय धम्म को और कल्चर को और ज़्यादा नुकसान होता है। सबसे पहले नाम ठीक करें, समण संखति, समण धम्म, समण कल्चर, समण रहन सहन, समण लिपि, समण राजा, समण लोग, समण वर्ग, समण व्यापारी, समण किसान, समण नेता, समण अभिनेता, समण बच्चे, समणी, समणा, समणो, ये सारे शब्द पाली के हैं और ये पुरानी हमारी कल्चर है। संघं नमामि, समण संघं नमामि, समण संघं नमामि। धन्यवाद।